पिथौरा नगर के संकरे रास्ते से जा रही बस में यात्री लोग बड़ा आनंद लेते हुए जा रहे थे। लग रहा था जैसे सब पिकनिक पर निकले हों। दो लड़कियाँ गुनगुनाती जा रही थी। एक बड़ी उम्र की आंटी बस से बाहर के नजारे ले रही थी। एक जिम्मेदार सा लड़का सबका ध्यान रख रहा था तो वहीं एक लड़का बस की आखिरी सीट पर खामोश सा अखबार पढ़ रहा था। हम्म ये मौसम का जादू है मितवा मितवा, ना अब दिल पे काबू है मितवा। <laughs> देख बानी, एक लता है, एक अलका, हम ही जाएँगे इस बार सिंगर आइडियल में जज बनकर। <laughs> सुनसान रास्ते पर एक पेड़ के नीचे एक बूढ़ा शांति से बैठा हुआ था कि तभी एक चील उड़ती हुई वहाँ आती है और बैठे हुए बूढ़े के सिर में चोंच मारती है।
भगवान तेरा भला करे, जगा दिया मुझे इतनी गर्मी में। हट, भाग जा यहाँ से, वरना पत्थर मारूँगा।
ओ बूढ़े, ज़्यादा चपड़ चपड़ मत कर, वरना अगर मैंने मुँह खोलकर अपने मालिक का नाम बता दिया ना तो पैंट में सूसू निकल जाएगी। सूसू। <laughs>
राम भला करे, कौन है तेरा मालिक?
<laughs> मेरा मालिक महान शक्तिशाली काली शक्तियों का जल्लाद तांत्रिक काला है।
और चील बोलते हुए जैसे ही पलटती है, वो बूढ़ा आदमी पलक झपकते ही एक खूंखार तांत्रिक में बदल जाता है। ये देख चील तो हिल ही जाती है।
मालिक आप आप तो कमाल हो मालिक।
बकवास कम, काम ज़्यादा कर मूर्ख। बता, क्या खबर लाई है?
ओ हाँ खबर, वो मालिक, वो नागिन, वो हमारी सीमा से दूर जा रही है मालिक।
नहीं, जब तक वो नागमणि की शक्तियाँ और उस नागिन से मेरा बदला पूरा नहीं हो जाता, वो यहाँ से दूर नहीं जा सकती। मैं जानता हूँ अब मुझे क्या करना है। <laughs> शैतान मेरा भला करे। <laughs>
और तांत्रिक मंत्र फूंक कर जोरदार धुएँ के साथ वहाँ से गायब हो जाता है। तभी गीता काकी खिड़की के बाहर देखकर ज़ोर से चिल्लाती है।
आ, बचाओ, आ!
काकी की चीख सुनकर ड्राइवर ज़ोर से ब्रेक लगाता है और अंदर बैठे सब लोग हिल जाते हैं। बानी काकी के पास उठकर आती है और उन्हें संभालती है। क्या हुआ काकी आपको? अरे वो तो मैं तुम सबको इतनी गहरी खाई दिखा रही थी। बच्चों के बहाने ही सही घर से पहली बार निकली हूँ ना। वो का कहते हैं हाँ हप्पी हूँ, इसलिए चीख ही निकल गई। काकी की बात सुनकर सब हंसने लगते हैं, लेकिन वो हँसी बहुत जल्द ही बंद हो जाती है, जब पसीने से लथपथ ड्राइवर दरवाजे पर आता है।
अरे तुम यहाँ क्या कर रहे हो? चलो गाड़ी चलाओ। शाम होने से पहले इस खतरनाक जगह से हमको बाहर जाना है भैया। इतनी गहरी खाई है। अगर एक बार आदमी गिर जाए तो चार दिन बाद नीचे मिलेगा।
So funny Aman, you so funny. Ruhi Aman के कांधे पर हँसते हुए हाथ रखती है और अमन की धड़कनें बढ़ जाती हैं। बानी भी बस अमन की नज़रों को देख रही थी और अखबार के पीछे से राज बानी को देख रहा था।
ये गाड़ी अब आगे नहीं जा सकती है।
अरे भाई क्यों नहीं जा सकती बता हमको। हम बच्चों को अपनी ज़िम्मेदारी पर लेकर आई हूँ। तू नहीं चलावेगा तो मैं खुद चला कर ले जाऊँगी। <laughs> काकी यू आर सो स्वीट पर पहले इस भाई की बात तो सुन ले।
बस क्यों नहीं आगे जा सकती है, ये आप सब खुद ही आकर देख लीजिए।
और सब लोग बाहर आकर देखते हैं तो सबकी आँखें फटी की फटी रह जाती हैं। बस के अगले टायर के नीचे एक काला मोटा नाग कुचला जा चुका था। हाय मैया, जे का हो गया।
काकी सिर्फ़ जेना हुआ, इधर तो देखो।
और सब जाकर देखते हैं तो वहाँ एक नेवली कुचली हुई थी। क्या ये दोनों कपल्स थे? नहीं स्टूपिड, नाग नेवली कपल्स थोड़ी ही होंगे, पर हमारी वजह से इन मासूमों की जान चली गई है। हमें इनसे माफ़ी मांगकर हाथ जोड़कर इनके शव का अंतिम संस्कार करना चाहिए। और बानी नाग के करीब जाकर उसे जैसे ही उठाने लगती है, गीता काकी तुरंत उसे रोक देती हैं। रुक जा बेटिया, तुम सब इन चीज़ों में ना पड़ो, ये मुश्टंडे से लड़के कब काम आएँगे। राज अमन, तुम दोनों करो लल्ला ये सब। और जैसे ही बानी पलटती है, अमन और राज नाग और नेवली के शरीर को उठाकर जलाने की बजाय खाई में नीचे फेंक देते हैं। ये क्या किया तुम दोनों ने? हाँ अमन, ये गलत है। मरने के बाद उनको भी शांति पाने का हक था। और सुना है नाग साथी के मर जाने के बाद नागिन बदला लेने ज़रूर आती है। और नेवला साथी भी। बानी, ये सब क्या हो गया? अब चलो सब यहाँ से जल्दी। राज अमन एक दूसरे को देखकर मुस्कुराते।